मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको मेरी आने वाली नई वीडियोस मौसूल हो सके। रहीम। मैं हूं dr.mazhar waris। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानियाँ अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना नया मौजू। ये मौजू बहुत इंपॉर्टेंट है और जुलाई के अंदर जो है ये दो प्लैनेट्स, जिसे प्लैनेट मरीख और प्लैनेट ज़ोहरा कहा जाता है, इनका किरान होगा बुर्ज असद में। बेसिकली किरान ऐसी पोजीशन जिसमें एक ही बुर्ज के अंदर दो सितारे इकट्ठे हो जाते हैं, जब वो एक ही डिग्री पर आ जाते हैं तो उसे हम किरान कहते हैं और वो एग्जैक्ट डिग्री होती है। तो इस हवाले से इनके लिए देखेंगे क्या चीज़ें नज़र आती हैं। बेसिकली मरीख जो मरीख से चीज़ें मंसूब हैं वो है इश्क मोहब्बत के मामलात भी हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। और ज़ोहरा से जो चीज़ें मंसूब हैं वो ख़ुसूसन मोहब्बत के मामलात, और मरीख से जो चीज़ें मंसूब हैं वो सेक्स से रिलेटेड मामलात और कशिश से रिलेटेड मामलात मर्द और औरत के दरमियान। तो इस हवाले से 13 और 14 जुलाई का जो टाइम पीरियड है ये बुर्ज असद के अंदर इनका किरान होगा। इस टाइम पीरियड के अंदर क्या चीज़ें हो सकती हैं और इनके लिए अगर हम देखें तो हमें क्या चीज़ें नज़र आती हैं और क्या-क्या चीज़ें इसमें पॉसिबिलिटी है इन चीज़ों की। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो इनके लिए बुर्ज हमल, बुर्ज हमल वाले अफराद के फिफ्थ हाउस में ये किरान होगा। तो ये किरान बहुत ही पॉजिटिव होगा और एसेंडेंट लॉर्ड यहाँ पर होगा और सेवन्थ और सेकंड का लॉर्ड भी यहाँ किरान करेगा। मोहब्बत की शादी के हवाले से बहुत इम्पोर्टेंट, बहुत अच्छा कम्बिनेशन बना हुआ है और इश्क और मोहब्बत के मामला जो love marriage करना चाहते हैं उनके लिए बहुत फेवरेबल टाइम होगा, इसको यूटिलाइज़ कीजिएगा। बुर्ज सौर, बुर्ज सौर वाले अफराद के लिए अगर हम देखें तो इनके फोर्थ हाउस में ये कम्बिनेशन बन रहा है। ऐसे अफराद जिनको प्रॉपर्टी के मैटर्स में प्रॉब्लम आ रही है, हिस्सा नहीं मिल रहा, प्रॉपर्टी सेल नहीं हो रही, उनके लिए ये टाइम पीरियड बहुत अच्छा रहेगा। इस टाइम पीरियड को देखिएगा और इसमें मज़ीद आप देखें कि बुर्ज जौज़ा, बुर्ज जौज़ा वाले अफराद के इनके थर्ड हाउस के अंदर ये किरान होने जा रहा है। यहाँ पर इनकी कम्युनिकेशन के मैटर्स, एग्रीमेंट्स, इनके बहन भाइयों से रिलेटेड मामलात ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे और कंसर्न रहेगा। इस हवाले से इस टाइम पीरियड में आप एग्रीमेंट्स कर सकते हैं, कम्युनिकेशन के हवाले से डिसीजन ले सकते हैं, प्रोजेक्ट साइन कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत फेवरेबल टाइम रहेगा। अब हम बात करते हैं बुर्ज सरतान। बुर्ज सरतान वाले अफराद के लिए अगर हम देखें तो इनके सेकंड हाउस के अंदर ये कम्बिनेशन हो रहा है और ये जब इनका कंजक्शन यहाँ पर होगा तो इनकी फाइनेंशियल पोजीशन के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट टाइम पीरियड होगा। 13 और 14 जुलाई स्पेशली ये बहुत ज़्यादा अगर कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेते हैं रिलेटेड टू फाइनेंस, ये आपको बहुत ज़्यादा बूस्ट करेगा फ्यूचर के अंदर और ये इस हवाले से पेमेंट्स के हवाले से बहुत पॉजिटिव रहेगा। बुर्ज असद, बुर्ज असद वाले अफराद के लिए इन देखें तो इनके फर्स्ट हाउस में ये किरान होने जा रहा है। यहाँ पर इनके इम्पोर्टेंट नेचर के काम, प्रोजेक्ट्स, इनके लिए कम्युनिकेशन, एजुकेशंस और इनके लिए इस हवाले से मीडिया से रिलेटेड लोग हैं, उनके हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट अच्छा कम्बिनेशन बनने जा रहा है। इस टाइम पीरियड को यूटिलाइज़ कीजिएगा और इंशाल्लाह इसके आपको फ्यूचर में बड़े अच्छे नताइज मिलेंगे। अब हम बात करते हैं बुर्ज सुंबला। बुर्ज सुंबला वाले अफराद के लिए इनके बारहवें घर में ये कम्बिनेशन होने जा रहा है। ये कम्बिनेशन बारहवें घर में बन रहा है। यहाँ पर फॉरेन में रहने वाले लोग, इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ऐसे अफराद जो चैरिटी के रिलेटेड काम करते हैं, एनजीओ से रिलेटेड काम करते हैं, हॉस्पिटल, हॉस्पिटल से रिलेटेड, मेडिकल की फील्ड से रिलेटेड और फॉरेन के अंदर जो इमिग्रेशन को डील करते हैं, सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, उनके लिए बहुत पॉजिटिव और अच्छा टाइम रहेगा उनके बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से। इस हवाले से ये चीज़ें बहुत पॉजिटिव नज़र आती हैं। बुर्ज मीज़ान, बुर्ज मीज़ान वाले अफराद के लिए हम देखें तो इनके अलेवेंथ हाउस में ये कम्बिनेशन हो रहा है। तो अलेवेंथ हाउस में अगर हम देखें तो दोस्तों से रिलेटेड मामलात, social circle, earning resources, additional earning resources, इन चीज़ों में इनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम बात करते हैं बुर्ज अकरब। बुर्ज अकरब वाले अफराद के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छा, बहुत पॉजिटिव कॉम्बिनेशन बनने जा रहा है इनके दसवें घर में। इनकी जॉब के मामलात, इनका स्टेटस, इसमें बहुत पॉजिटिव चेंजेस आने वाली हैं। 13 और 14 को अगर आप कोई इंपॉर्टेंट नेचर के डिसीजन लेते हैं as related to your job, तो ये बहुत पॉजिटिव कम्बिनेशन है, बहुत अच्छा कम्बिनेशन रहेगा। ये आपके लिए फ्यूचर में बहुत सी खुशियाँ लाएगा।
अब हम बात करते हैं बुर्ज कौस। बुर्ज कौस वाले अफराद के लिए देखें तो इनके नाइन्थ हाउस में ये कम्बिनेशन बनने जा रहा है। यहाँ पर बहुत पॉजिटिव है इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि आपके जो उनको वीज़ा नहीं मिला, इमिग्रेशन के मैटर फंसे हुए हैं, डिले हो रही है, वीज़ा नहीं मिल रहा या इमिग्रेशन का केस पास नहीं हो रहा, उनको इस टाइम पीरियड में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता नज़र आ रहा है 13 और 14 जुलाई। इसमें अगर आपका कोई केस आपने सबमिट करना है तो इसमें सबमिट करें। अपील अगर रिजेक्ट हुई है तो अपील इसी टाइम पीरियड में आप सबमिट करें। अब हम बात करते हैं बुर्ज जद्दी। बुर्ज जद्दी वाले अफराद के लिए अगर हम देखें तो इनके आठवें घर के अंदर यहाँ कम्बिनेशन बनेगा। यहाँ पर आठवें घर में कम्बिनेशन बनने का मकसद ये है, यहाँ पर पेरेंटल प्रॉपर्टी, इंश्योरेंस क्लेम, अगर आप सर्विस कर रहे हैं आपको पेंशन ग्रेजुएटी नहीं मिली, इस हवाले से बहुत ये अच्छा टाइम पीरियड होगा। इस टाइम पीरियड को यूटिलाइज़ कीजिएगा, ये चीज़ें आपके लिए पॉजिटिव होती नज़र आ रही हैं। अब हम बात करते हैं बुर्ज दल। बुर्ज दल वाले अफराद के लिए देखें तो इनके सेवन्थ हाउस के अंदर ये कम्बिनेशन बनेगा। Seventh house related to your business, business के हवाले से बहुत अच्छा रहेगा। बिजनेस के अंदर इंपॉर्टेंट डिसीजन, बिजनेस के अंदर शराकत करना, बिजनेस स्टार्ट करना और मैरिज करना, निकाह करना, और जिनके दरमियान मियाँ बीवी के दरमियान इख्तलाफात चल रहे हैं उनके हवाले से बहुत अच्छा कम्बिनेशन है, उनको मना सकते हैं और वो आपकी नाराज़गी ख़त्म होती नज़र आ रही है। बुर्ज हौत। बुर्ज हौत वाले अफराद के लिए देखें तो इनके सिक्स हाउस में ये कम्बिनेशन बन रहा है। सिक्स हाउस में इस कम्बिनेशन की जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो ये है कि अगर कोई लिटिगेशन से रिलेटेड मैटर्स है तो उसमें सुलह होती नज़र आ रही है। सेकंड, अगर लोन के हवाले से देखें कहीं आपका लोन फंसा हुआ है, लोन नहीं मिल रहा तो आपको लोन मिलता हुआ नज़र आ रहा है। इस टाइम पीरियड में कोशिश कीजिएगा कि आपको ये चीज़ें इंशाल्लाह हो सकेंगी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा।